अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। process costing को समझने के लिए एक बिल्कुल बेसिक सी एग्जांपल हम कर रहे हैं। कुछ इस तरह की छोटी सी एग्जांपल्स कर कर हम जो है वो prcoess costing के जो हमारे कॉन्सेप्ट्स हैं उसको मज़ीद पक्का करेंगे। ये आपके पास जो पहली एग्जांपल आ रही है इसमें आपके पास एक कंपनी के दो प्रोसेसेस हैं, प्रोसेस ए और प्रोसेस बी, उसकी कुछ इन्फॉर्मेशन आपको दी हुई है। प्रोसेस ए में transfer in, transfer to process B, closing W I P, material की कॉस्ट और कन्वर्जन की कॉस्ट जो इनकर हुई है उसके बारे में डिटेल्स हैं। प्रोसेस बी जो है उसमें भी transfer to finish goods, closing W I P, material की कॉस्ट और कन्वर्जन कॉस्ट के बारे में आपको डिटेल्स दी हुई हैं। ठीक है जनाब। अच्छा, <clears throat> इसके बाद कुछ फर्दर इंफॉर्मेशन है। For example, materials are added at start of process A and at the end of process B. Process A के स्टार्ट में और प्रोसेस बी के एंड में जो है वो मटेरियल ऐड होता है और conversion cost are added uniformly throughout both processes, ये दूसरी बात लिखी हुई है। और तीसरी बात लिखी हुई है, closing W I P is estimated to be fifty percent complete for both processes. दोनों प्रोसेसेस के लिए जो क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी है वो पचास परसेंट कंप्लीट है। आपने रेलेवेंट वर्किंग्स करनी है और प्रोसेस के अकाउंट्स बनाने हैं। ठीक है। अच्छा, रेलेवेंट वर्किंग्स और प्रोसेस के अकाउंट मैं बनाता हूँ। पहले हम प्रोसेस ए की बात करते हैं। ठीक है, सबसे पहले हम प्रोसेस ए की बात करते हैं। प्रोसेस ए का अगर मैं अपना टी अकाउंट बनाऊँ, प्रोसेस ए का अगर मैं अपना टी अकाउंट बनाऊँ, मैं प्रोसेस ए का टी अकाउंट बनाता हूँ। ठीक है, मैं प्रोसेस ए का टी अकाउंट बनाता हूँ और प्रोसेस ए का टी अकाउंट जो है वो ये रहा। ये प्रोसेस ए का टी अकाउंट है। ठीक है, इसमें हमारे पास एक जगह पर यूनिट्स है, एक जगह पर कॉस्ट है, फिर एक जगह पर यूनिट्स है और एक जगह पर कॉस्ट है। और सबसे पहले हम जो है हमारा जो ट्रांसफ़र इन है या मटेरियल है उसके बारे में लिखते हैं कि भाई ट्रांसफ़र इन जो है वो चौदह हज़ार यूनिट्स है। क्लियर, ट्रांसफ़र इन चौदह हज़ार यूनिट्स है, चौदह हज़ार यूनिट जो है वो प्रोसेस में एंटर हुए। अच्छा, उसके बाद फिर आ, हम अगर देखें तो हमें ट्रांसफ़र टू प्रोसेस बी दिया हुआ है, यानी कि प्रोसेस ए से जो चीज़ कंप्लीट हुई और वो ट्रांसफ़र हुई, किधर ट्रांसफ़र हुई, बी में, वो है दस हज़ार। अच्छा, जो क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी है हमारा, क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी जो है हमारा, यानी कि जो चीज़ें इनकम्प्लीट है वो है चार हज़ार। तो अगर आप देखते हो तो आपके डेबिट और क्रेडिट दोनों जो यूनिट्स के कॉलम हैं वो आपस में बैलेंस्ड हैं। ठीक है, आपने मटेरियल चौदह हज़ार का इनपुट किया, उसमें से दस हज़ार ट्रांसफ़र आउट हो गया और प्रोसेस बी में चला गया, और चार हज़ार यूनिट्स वो हैं जो क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी यानी कि क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी में चले गए, which means कि ये वो यूनिट्स हैं जो प्रोसेस ए में इनकम्प्लीट हैं।
अब सबसे पहले ये समझिए कि आपने चौदह हज़ार चीज़ों पर काम करना शुरू किया, उसमें से दस हज़ार चीज़ें मुकम्मल कर लीं, दस हज़ार चीज़ें मुकम्मल कर लीं, चार हज़ार चीज़ें क्लोजिंग डब्ल्यू I P में हैं। इसका ये मतलब है कि ये वो चार हज़ार चीज़ें हैं जो प्रोसेस ए में नामुकम्मल हैं। अगली बार या अगले साल जब हम अपनी वर्किंग करेंगे तो अगले साल का प्रोसेस ए का ये ओपनिंग डब्ल्यू I P होगा, अगले साल का प्रोसेस ए का ये ओपनिंग डब्ल्यू I P होगा, यानी कि इन यूनिट्स को मुकम्मल किया जाएगा। ठीक है। अच्छा, अब प्रोसेस ए में कॉस्ट कितनी लगी है? अ, जो हमने मटेरियल की कॉस्ट लगाई है वो दो लाख और दस हज़ार है। ठीक है, और इसके अलावा कन्वर्जन कॉस्ट जो लगी है, जो कन्वर्जन कॉस्ट इनकर हुई है वो one hundred and forty four thousand है। अच्छा, मटेरियल की कॉस्ट, अ, दो लाख दस हज़ार, कन्वर्जन कॉस्ट में लेबर और ओवरहेड्स के सारे खर्चे आ जाते हैं। ठीक है जनाब। अब हमें एक ई पी यू या इक्विवेलेंट प्रोडक्शन यूनिट की वर्किंग करनी होगी। अगर हम प्रोसेस ए की बात करते हैं और ई पी यू की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि मटेरियल के बारे में क्या ई पी यू है और क्या सी पी यू या कॉस्ट पर यूनिट है। देखिए, आपके पास कुछ यूनिट्स वो हैं जो ट्रांसफ़र में है प्रोसेस बी में, कुछ यूनिट्स वो हैं जो क्लोजिंग डब्ल्यू I P में। जो सवाल में एडिशनल इंफॉर्मेशन है उसमें लिखा हुआ है material added at start of process A and at end of process B. Material added at start of process A का मतलब ये है कि जब मैं कोई चीज़ बनाने का फैसला करता हूँ उस पहले ही दिन पर मैं मटेरियल की कॉस्ट इनकर कर देता हूँ। अब वो यूनिट चाहे कंप्लीट हुआ हो, चाहे वो यूनिट अभी तक इनकम्प्लीट हो, चाहे वो यूनिट कंप्लीट हुआ हो यानी कि प्रोसेस बी में चला गया हो मुकम्मल होकर, चाहे वो इनकम्प्लीट हो ना मुकम्मल हो, उस पर मटेरियल लग जाता है। तो जो दस हज़ार यूनिट्स जो आपके प्रोसेस बी में गए हैं और जो चार हज़ार यूनिट्स क्लोजिंग डब्ल्यू I P में हैं, इन चौदह के चौदह हज़ार यूनिट्स पर मटेरियल लग गया होगा। इन चौदह के चौदह हज़ार यूनिट्स पर मटेरियल लग गया होगा। अच्छा, अगर मैं कॉस्ट पर यूनिट की बात करूंगा मटेरियल के लिहाज से कि मटेरियल की कॉस्ट जो है वो पर यूनिट कितनी है, तो दो लाख दस हज़ार रुपये की कॉस्ट इनकर हुई है और वो दो लाख दस हज़ार रुपये की कॉस्ट चौदह हज़ार चीज़ों पर लगी है। वो दो लाख दस हज़ार रुपये की कॉस्ट चौदह हज़ार चीज़ों पर लगी है। वो दो लाख दस हज़ार की कॉस्ट अगर चौदह हज़ार चीज़ों पर लगी है तो एक चीज़ की जो कॉस्ट पर यूनिट है, एक चीज़ की जो कॉस्ट पर यूनिट है मटीरियल वाली, वो पंद्रह रुपये।
इसी तरह से हम बात कर लेते हैं E P U, E P U conversion cost की। कन्वर्जन कॉस्ट, कन्वर्जन कॉस्ट के ई पी यू में क्या होगा, कुछ ट्रांसफर्स टू प्रोसेस बी हैं, कुछ क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी हैं। ट्रांसफ़र बी के जो, ट्रांसफ़र बी के जो, अ, जो यूनिट्स ट्रांसफ़र हुए हैं प्रोसेस बी में, जो यूनिट्स ट्रांसफ़र हुए हैं प्रोसेस बी में वो हैं दस हज़ार यूनिट्स। और जब कोई चीज़ मुकम्मल होकर दूसरे प्रोसेस में जाती है तो उस पर सौ फ़ीसद कन्वर्जन कॉस्ट लग गई होती है, वो तैयार हो चुकी होती है और वो तैयार हो चुकी होती है तभी वो प्रोसेस बी में जा रही होती है। यानी कि ये दस हज़ार यूनिट जो है इन पे हंड्रेड परसेंट खर्चा हुआ होगा। जो क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी के चार हज़ार यूनिट्स है, सवाल कहता है कि closing W I P is estimated to be fifty percent complete for both processes. यानी कि क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी के यूनिट्स तो चार हज़ार हैं, क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी के यूनिट्स तो चार हज़ार है, लेकिन ये पूरे मुकम्मल नहीं हुए हुए, चार हज़ार यूनिट्स आधे आधे मुकम्मल हुए हुए, तो, अ, चार हज़ार यूनिट्स आधे आधे मुकम्मल होना ऐसा ही है कि दो हज़ार यूनिट्स का पूरा मुकम्मल होना, ठीक है। तो क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी के जो यूनिट्स हैं ना, जो क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी के यूनिट्स हैं उसका जो आपका ई पी यू है वो दो हज़ार है और टोटल बारह हज़ार यूनिट्स हैं, ठीक है भाई। अच्छा जी, cost per unit, cost per unit conversion cost, cost per unit conversion cost की कितनी है, एक लाख चवालीस हज़ार रुपये का खर्चा हुआ है, कितने यूनिट्स पर, बारह यूनिट, बारह हज़ार यूनिट्स पर। एक लाख चवालीस हज़ार का खर्चा हुआ है कितने यूनिट्स पर, बारह हज़ार यूनिट्स पर, तो बारह रुपये का खर्चा हुआ है, ठीक है जनाब। तो ये हमारे पास बारह रुपये की जो है वो कन्वर्जन कॉस्ट पर यूनिट आती है, यानी कि अगर एक यूनिट सौ फीसद मुकम्मल हो तो उस पर बारह रुपये की कन्वर्जन कॉस्ट इनकर होगी। अब हम अपना प्रोसेस ए का जो अकाउंट है वो मुकम्मल करते हैं। दस हज़ार यूनिट्स जो है वो प्रोसेस बी में गए हैं, हर यूनिट पर पंद्रह रुपये का मटीरियल लगा है। दस हज़ार यूनिट्स प्रोसेस बी में गए हैं, हर यूनिट पर पंद्रह रुपये का मटीरियल लगा है। और दस हज़ार यूनिट्स जो प्रोसेस बी में गए हैं, दस हज़ार यूनिट्स जो प्रोसेस बी में गए हैं, हर यूनिट पर बारह रुपये की कन्वर्जन कॉस्ट लगी है। I repeat, दस हज़ार यूनिट्स जो प्रोसेस बी में गए हैं, हर यूनिट पर पंद्रह रुपये की मटीरियल की कॉस्ट लगी है और दस हज़ार यूनिट्स जो प्रोसेस बी में गए हैं, हर यूनिट पर बारह रुपये की कन्वर्जन कॉस्ट लगी है। लिहाजा ये जो दस हज़ार यूनिट्स जो हैं ये सत्ताईस रुपये का एक यूनिट बन जाता है, पंद्रह और बारह। लिहाजा ये जो दस हज़ार यूनिट्स है इस पर टोटल दो लाख सत्तर हज़ार रुपये का खर्चा हुआ है। जो चार हज़ार units closing W I P में है, जो चार हज़ार units closing W I P में है, उस पर पंद्रह रुपये के हिसाब से मटीरियल लगा है। जो चार हज़ार units closing W I P पे हैं उस पर पंद्रह रुपये के हिसाब से मटीरियल लगा है। और जो चार हज़ार यूनिट्स हैं, जो चार हज़ार यूनिट्स हैं वो डब कन्वर्जन कॉस्ट के लिहाज से पचास परसेंट कंप्लीट है, कन्वर्जन कॉस्ट के लिहाज से पचास परसेंट कंप्लीट है और इस पर एक यूनिट पर बारह रुपये की कन्वर्जन कॉस्ट लगती है। देखिए मैंने पचास परसेंट से मल्टीप्लाई कर दिया, इसका मतलब दो हज़ार पर आ गया, यानी कि ई पी ओ पर आ गया, यानी कि चार हज़ार यूनिट्स पर मुकम्मल कॉस्ट चार्ज नहीं कर रहा बल्कि दो हज़ार यूनिट्स की कर रहा हूँ, तो ये एटी फोर थाउजेंड है।
अब आप देखें कि क्या आपकी दोनों साइड्स बैलेंस होती हैं, आपकी दोनों साइड्स क्या बैलेंस हो रही हैं। यस, आपकी जो दोनों साइड्स हैं, आपकी दोनों साइड्स हैं अकाउंट्स की, वो आपस में बैलेंस ऑफ कर रही हैं। चौदह हज़ार, चौदह हज़ार, three fifty four thousand, three fifty four thousand. ठीक है जनाब, तो ये आपका प्रोसेस ए का अकाउंट है। प्रोसेस ए की हमने अकाउंटिंग पूरी करी। अगर आपसे कोई ई पी यू पूछे उसकी वर्किंग इंडिविजुअली टोटल में, अगर कोई कॉस्ट पर यूनिट पूछे उसकी वर्किंग, और ये एक्सेल की शीट लिंक्ड है और इसकी अमाउंट सारी की सारी आ गई। अब हम आ जाते हैं, हम अपने, अ, अगले प्रोसेस पर आ जाते हैं, और वो अगला प्रोसेस जो है वो क्या कहलाएगा, अगला प्रोसेस हमारा प्रोसेस बी कहलाएगा। तो अब हम प्रोसेस बी की बात करते हैं। ठीक है जी, अब हम बात कर लेते हैं प्रोसेस बी की, कि प्रोसेस बी जो है ना वो कैसा दिखेगा। देखें, अ, प्रोसेस बी एक सेकेंड प्रोसेस है। सेकेंड प्रोसेस का मतलब ये है कि प्रोसेस ए से जो चीज़ें बनकर निकली वो प्रोसेस बी का इनपुट है और फिर प्रोसेस बी में वो मुकम्मल करी जाती हैं। तो सबसे पहली चीज़ transfer, transfer from process A. Transfer from process A का मतलब ये है कि ये दस हज़ार यूनिट्स और ये दो लाख सत्तर हज़ार रुपये। ठीक है, प्रोसेस ए से ये चीज़ें प्रोसेस बी में आ गई, प्रोसेस ए से ये चीज़ें प्रोसेस बी में आ गई, सही है। अच्छा, अब प्रोसेस बी में क्या हुआ, ट्रांसफ़र टू फिनिश गुड्स नौ हज़ार यूनिट्स, यानी कि जो दस हज़ार चीज़ें, जो दस हज़ार चीज़ें ए से आई उसमें से नौ हज़ार चीज़ें मुकम्मल हो गई। जो दस हज़ार चीज़ें ए से आई उसमें से नौ हज़ार चीज़ें मुकम्मल हो गई, तैयार हो गई और फिनिश गुड्स में चली गई। क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी जो है, क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी जो है उसमें है हज़ार यूनिट्स। दस हज़ार यूनिट्स प्रोसेस ए से आए, नौ हज़ार यूनिट्स मुकम्मल हो गए, एक हज़ार यूनिट नामुकम्मल है, क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी के हैं, इनकम्प्लीट हैं। अच्छा, प्रोसेस बी में मज़ीद कुछ खर्चा हुआ है क्या? मटीरियल की कॉस्ट लगी है। मटीरियल की कितनी कॉस्ट लगी है? मटीरियल की कॉस्ट लगी है एक लाख आठ हज़ार। और कोई खर्चा हुआ है क्या? कन्वर्जन कॉस्ट लगी है। कन्वर्जन कॉस्ट कितनी लगी है? कन्वर्जन कॉस्ट लगी है one hundred and seventy one thousand, सही है ना। तो ये सारे खर्चे आपके पास जो है वो, आ, हुए हैं, ये सारे खर्चे जो है वो आपके पास हुए हैं और ये प्रोसेस बी के करंट हालात दिए हुए हैं। अच्छा, यूनिट्स तो पहले ही बैलेंस है कि दस हज़ार यूनिट्स पर आपने काम करना शुरू किया और उसमें से नौ हज़ार यूनिट्स जो है वो आपने मुकम्मल बना लिए, हज़ार यूनिट्स इनकम्प्लीट है। अब हमें बात करनी है कि, अ, जो ये मटेरियल और फिनिश गुड्स और सी डब्ल्यू आई पी की चीज़ें हैं इसकी क्या वैल्यू होंगी।
अच्छा जी, एक चीज़ याद रखिएगा कि अब हमारे पास तीन कॉस्ट है। जो कॉस्ट ट्रांसफ़र प्रोसेस ए से आई, जो मटेरियल का मज़ीद खर्चा मैंने किया, जो कन्वर्जन कॉस्ट मैंने मज़ीद इनकर करी, और ये टोटल कितना बन रहा है ये भी यहाँ लिख लेते हैं ना, 549,000। तो ये भी 549,000 यहाँ का टोटल बनना चाहिए। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं <clears throat> सबसे पहले हम बात कर लेते हैं E P U, E P U transfer cost, E P U transfer cost. E P U transfer cost का क्या मतलब है? E P U transfer cost का ये मतलब है कि आ, हमारे पास ये जो दस हज़ार यूनिट्स दो लाख सत्तर हज़ार रुपये के ट्रांसफ़र हुए थे प्रोसेस ए से, आखिर क्या वो इसमें शामिल होंगे? यस, वो इसमें शामिल होंगे। फिनिश गुड्स में नौ हज़ार यूनिट्स की कॉस्ट होगी और क्लोजिंग डब्ल्यू I P में, क्लोजिंग डब्ल्यू I P में एक हज़ार यूनिट्स की कॉस्ट होगी। इसका मतलब ई पी यू जो ट्रांसफ़र इनका ई पी यू होगा, जो ट्रांसफ़र इनका ई पी यू होगा वो कितना होगा? वो होगा दस हज़ार। सही है। अच्छा, सी पी यू या कॉस्ट पर यूनिट, C P U या cost per unit transfer cost की वो क्या होगी भाई? ये जो आपने दो लाख सत्तर हज़ार रुपये का ख़र्चा किया है, आपने दो लाख सत्तर हज़ार रुपये का ख़र्चा किया है, ये दो लाख सत्तर हज़ार रुपये का ख़र्चा जो आपने प्रोसेस ए में किया था, ए से चीज़ें बी में आई, बी में चीज़ें तैयार होंगी, ये उन दस हज़ार चीज़ों पर, उन दस हज़ार यूनिट्स पर लगी हैं जो आपके पास आ, या तो फिनिश गुड्स में हैं या तो क्लोजिंग डब्ल्यू I P में और मुकम्मल में। इसी के साथ साथ, इसी के साथ साथ हम अपनी अगली वर्किंग करते हैं E P U, E P U material cost, E P U material cost. E P U material cost का मतलब है मटीरियल जो एक लाख आठ हज़ार रुपये का मटीरियल का खर्चा हुआ वो फिनिश गुड्स और क्लोजिंग डब्ल्यू I P में कितना कितना हुआ। सवाल कहता है यहाँ पर अगर आप बुलेट नंबर वन देखें, material added at start of process A and at end of process B. Process A में मटीरियल शुरू में ही ऐड हो जाता है, जैसे कि हमने प्रोसेस ए की अकाउंटिंग करी। And end of process B, end of process B का मतलब ये है कि जब कोई चीज़ मुकम्मल हो जाती है फिर उस पर मटीरियल लगता है। तो इसका मतलब ये जो मटीरियल का एक लाख आठ हज़ार का खर्चा हुआ है ना, ये जो फिनिश गुड्स के नौ हज़ार यूनिट्स है इन पे हुआ होगा, क्लोजिंग डब्ल्यू I P के हज़ार यूनिट्स पर नहीं हुआ होगा, क्लोजिंग डब्ल्यू I P के हज़ार यूनिट्स पर नहीं हुआ होगा, यानी कि ई पी यू का टोटल जो आंसर होगा हमारा वो होगा नौ हज़ार। ई पी यू का टोटल जो आंसर होगा हमारा वो होगा नौ हज़ार, ठीक है। अच्छा, कॉस्ट पर यूनिट की अगर हम बात करेंगे, cost per unit material, cost per unit material, cost per unit material, तो इसके लिए हम फिनिश गुड्स लिखते हैं और क्लोजिंग डब्ल्यू I P लिखते हैं। Sorry, cost per unit material तो आ सकता है ना, आ, कैसे भाई? एक लाख आठ हज़ार रुपये का मटीरियल का खर्चा हुआ है और वो सिर्फ और सिर्फ उन यूनिट्स पर हुआ है जो फिनिश गुड्स में गए, क्योंकि सवाल कहता है कि जब कोई चीज़ कंप्लीट हो जाती है फिर उस पर मटीरियल का खर्चा लगाया जाता है।
अच्छा जी, उसके बाद फिर E P U, E P U, conversion cost, conversion, conversion cost, E P U conversion cost की बात करते हैं। E P U conversion cost में अगेन फिनिश गुड्स है और क्लोजिंग डब्ल्यू I P है, ठीक है। क्लोजिंग डब्ल्यू फिनिश गुड्स के 9000 यूनिट्स हैं, जाहिर है ये कन्वर्जन कॉस्ट के लिहाज से 100% कंप्लीट होंगे, फिर ही ये फिनिश गुड्स में गए होंगे, वरना कोई चीज़ फिनिश गुड्स में जाती नहीं है। क्लोजिंग डब्ल्यू I P के 1000 यूनिट्स हैं, क्लोजिंग डब्ल्यू I P के 1000 यूनिट्स है। सवाल कहता है C W I P is estimated to be 50% complete for both processes, यानी कि क्लोजिंग डब्ल्यू I P जो है, जो क्लोजिंग डब्ल्यू I P जो है वो आ, दोनों प्रोसेसेस का, यानी कि अगर 1000 यूनिट्स है वो आधे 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 कंप्लीट है तो उनका ई पी यू आएगा 500, यानी कि आपका टोटल ई पी यू जो है, टोटल ई पी यू जो है वो 9000 और 500 बन जाएगा। अच्छा, उसके बाद फिर कॉस्ट पर यूनिट जब हम कन्वर्जन कॉस्ट की निकालेंगे, कन्वर्जन कॉस्ट की हम कॉस्ट पर यूनिट निकालेंगे, कन्वर्जन कॉस्ट की कॉस्ट पर यूनिट क्या आएगी, one seventy one thousand divided by nine thousand five hundred यानी कि अट्ठारह रुपये, one seventy one thousand divided by nine thousand five hundred यानी कि अट्ठारह रुपये। जनाब अब ये जो 9000 यूनिट्स हैं, 9000 यूनिट्स जो है वो प्रोसेस ए से होकर आए तो उन पर सत्ताईस रुपये तभी लग गए थे। ये जो 9000 यूनिट्स हैं, ये जो 9000 यूनिट्स हैं इस पर बारह रुपये के हिसाब से मटीरियल लगा है। फिर ये जो 9000 यूनिट्स हैं, इन 9000 यूनिट्स पर, इन 9000 यूनिट्स पर फर्दर क्या खर्चा हुआ है, इन 9000 यूनिट्स पर फर्दर जो है वो अट्ठारह रुपये के हिसाब से कन्वर्जन कॉस्ट लगी है, यानी कि total five one three triple zero का खर्चा है। क्लोजिंग डब्ल्यू I P के हज़ार यूनिट्स हैं, क्लोजिंग डब्ल्यू I P के हज़ार यूनिट्स हैं, जो क्लोजिंग डब्ल्यू I P के हज़ार यूनिट्स हैं वो ऑब्वियसली प्रोसेस ए से तो होकर आए तो उस पर वो खर्चा लगा होगा। क्लोजिंग डब्ल्यू I P के जो हज़ार यूनिट्स हैं उस पर किसी भी किस्म की मटीरियल की कॉस्ट लगी नहीं है, क्योंकि मटीरियल प्रोसेस के आखिर में लगता है। कन्वर्जन कॉस्ट लगी है लेकिन पचास परसेंट, तो पचास परसेंट इंटू अट्ठारह, ठीक है एक मिनट, पचास परसेंट इंटू अट्ठारह, ये आपके पास थर्टी सिक्स थाउजेंड आता है, ठीक है जी। तो आप देखें कि दोनों sides five hundred and forty nine thousand पर बैलेंस होती हैं। अब आप लोग आराम से तसल्ली से इसको अच्छे से कॉपी करें, और आप लोगों के पास बेसिक लेक्चर्स भी बहुत सारे मौजूद हैं prcoess costing के, जिसमें इनसे रेलेवेंट चीज़ें डिस्कस हुई हैं, उनको दोबारा देखें। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।